कि नमर्शार दोस्तों तो आज की इस वीडियो लेक्शन में बात करने वाले हैं BCD to 7th Segment Decoder के बारे में तो थोड़ा सा टॉपिक को पहले मैं explain कर दूँ BCD क्या होते थे Binary Coded Decimal यानि कि Decimal Number 0 से लेकर 15 तक के Decimal Numbers को जो हम लोग Binary में Change कर लेते थे वह पूरा कहलाता था Binary Coded Decimal तो उस पूरे Binary Coded Decimal को हम लोग किसमें डिस्प्ले करने वाले हैं 7th Segment में डिस्प्ले करने वाले हैं तो उसके लिए जो पूरा हम kit use करते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं BCD to 7th Segment Decoder तो आज हम लोग उसी के बारे में बात करेंगे बोट पे मेरे पास बहुत सारे डाइग्राम्स बने हुएं धिरे-धिरे करके मैं सबको explain करूंगा बिल्कुल भी panic होने की जर्वत नहीं है बहुत easy topic है generally हम लोग यह सुनते हैं कि बहुत ही difficult topic है बहुत सारे tables बहुत सारे डाइग्राम्स होते हैं नहीं है आपर हम लोग easily सारी चीज़ें समझ देंगे तो शुरुबात करते हैं कि display हमारा जो होता है वो दिखता कैसे display हमारा ऐसा कुछ दिखता है 7th segment इसको basically इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहां पर 7 LEDs का use होता है जो कि आप देख रहे हैं मैंने मार कर रखिए A B C D E F G से ठीक है ऐसे इसका placement होता है कि वो total हमें कैसा दिखता है 8 के shape में दिखता है अब हमें मालूम है कि हमारे जो digits होते हैं 0 to 9 बहुत ही easy होते हैं और यहां पर हमको display कैसे में दिखता है ऐसा 0 shape दिखता है ऐसा 1,2,3,4,5,6,7,8,9 ठीक है तो इसके हिसाब से हम लोग अभी table बनाएंगे जो कि table के लिए में पास यहां जगाने थी उसको बाद में बनाएंगे तो यहां पर हमने देख रहा है कि 0 के लिए सिर्फ बीच वाली LED नहीं जलती है ठीक है उसके हिसाब से हम लोग एक table बनाएंगे अभी जी वाली LED उसमें नहीं जलेगी या 7447 यही IC का नाम है BCD27 Segment Decoder कोई भी पूछे BCD27 Segment Decoder की IC कौन सी होगी 7446 या 7447 दो IC की बार में हम लोग अभी और पढ़ेंगे यहां पर जो की है 7448 और 7449 इनके बार में भी मैं यहां बताऊंगा जैसा की इस सेग्मेंट में मुझे दिख रहा है यह मेरी IC है दीक है IC में यहां पर मेरे यह जो ABCD है यह क्या है inputs है अब इस inputs को मैं किसी भी kit से दे सकता हूं मान लिए यहां पर मैंने एक kit लगा रखी है और यहां पर मेरे 4 inputs हैं यह A, यह B, यह C, यह D इसको मैंने एक supply दे रखी है मान लिए 10V, ठीक है अब मुझे इसमें कोई भी input देना है मान लिए मुझे मुझे देना है 0100 तो यह A हो जाएगा, यह B हो जाएगा, यह C हो जाएगा, यह D हो जाएगा तो अगर इसको मैंने इस kit को इस driver से connect कर रखा है और यहां पर मैं 0 A है, A को लो कर दूँ, B को लो रखूं, C को हाई कर दूँ और D को लो रखूं तो यहां पर जो हमारा input जा रहा होगा, वो क्या होगा? 0010 यानि कि 4 जा रहा होगा चिक है? अभी यह जो decoder है, यह हमारा इस पूरे 7th segment को drive करेगा इसलिए आप लोग इसको driver भी जाते हैं, अब यहां पर यह थोड़ा complicated है, लेकिन बहुत ही easy है, मैं आभी आराम से समझाओंगा इसमें हमने क्या कर रखा है, यहां पर LEDs लगी हुए है, यह P-type है, यह P-point है, यह N-point है अभी यहां पर लिया कर रखा है, मैंने common anode के बारे में बता रखा है, यानि की दो चीज़े ध्यान देने वाली है, जो 7446 और 7447 है, यह common anode की IC number है, किसका है? common anode का, 7448 और 7449 किसका होगा? common cathode का, common anode, common cathode का क्या मतलब है? कि जो हमारी 7th segment c rights है, उसकी जो LED है, उसका हमने anode सब का common का रखा है, तो वो क्या कहलाएगा? common anode configuration, और अगर मैने सब का cathode common का है, तो वो क्या कहलाएगा? cathode configuration, common cathode configuration, ठीक है? तो यहांकर मैने anode इसका common का रखा है और जो सब के wtedy हैं, उसको मैने driver में install का का तो अगर आप ध्यान से देखते जाएं जो A-LED है अगर मैं यहां पर नेमिंग भी कर दूं A यह V है C है यह D है यह E है यह F है और यह बीच्वाली G है तो A-LED का एनोड का मन हो रखा है जो blue वाला connections है वो सारे मैंने अनोड common का रखें सारे लीडिस को देखते जाएं तो इसके अनोड हमने common का रखें ठीक common होगए और जो इसका cathode है cathode मैंने driver में इंसल्ड का रखा है यहनिकि cathode को मैंने यहांपर A और B वाले का cathode यहां से ले जाके यह मैंने include कर रखा है यहां पर install कर रखा है और वैसे करके C वाले का install कर रखा है वैसे D वाले का कर रखा है और E F G ऐसे करके मैंने सारे यहां पर install कर रखें तो यह हो गया हमारा 7 segment display की IC यह हो गई driver की IC इनको मैंने आपस में connect कर रखा है और इसका मैं input कहां से दे रहा हूं एक मैंने अपना kit ले रखा है उसमें हाई-लो हाई-लो करके इसमें input दूंगा ठीक है इतना काम हो गया यह बीच में मैंने यहां लगा रखे हैं इनका बहुत कोई खास यूज नहीं है सिर्फ यह यूज है कि current limiting registers के नाप से जाने जाएंगे यानि कि यह LEDs को safe रखने के लिए LEDs की safety के लिए basically हमने यहां पर यह registers लगा रखे हैं अभी हम लोग 7 segment IC के पहले बात कर लेता है बहुत ही सिंपल सी IC है ऐसी IC आपको दिख जाएगी यहां पर यहां पर हमने क्या रखा है 10 pin की IC होती है यहां पर मैंने नंबरिंग कर रखी है 123456789 है ऐसे करके नंबरिंग होती है इस pin की basically यहां पर क्या connected है पहले हमारी ABCDEFG यह 7 जो LEDs हैं उनकी pins होंगी 7 पिक्स तो इनकी हो गई अब यह जो दो पिन हमें दिख रही है यह वाले पॉइंट और यह वाले पॉइंट यह किसका है common anode या common cathode जो भी पॉइंट common होगा जैसे यहां पर हम लोग common anode यह बात कर रहे हैं तो यह जो points होंगे यह common anode होंगे दो इसले दे रखे हैं ताकि सुविधा हो जाए यह जो उबबर की LEDs हैं इनका एक common anode होगा और नीचा अले ladies का इनका एक common anode होगा ठीक है इसले common anode दे रखे हैं एक यहां पर आता है DP यह जो DP point है यह generally लोग दिखाना भूल जाते हैं DP क्या है यह decimal point यह decimal point भी seven segment display की IC में होता है जब लोग multiple ICs use करते हैं एक IC की बात नहीं करता हूं जैसे हमें 1.1 दिखाना है तो 1.1 के लिए वहाँ पर point के लिए हमें जरूरत पड़ेगी तो वह point हम लोग इसी IC में दिखा सकते हैं हमें एक अलग सेग्मेंट नहीं जरूर पड़ेगा वहाँ पर तो इस segment में डिस्प्ले का भी point होता है वही decimal point यह fifth number की pin होती है ठीक है इसको on करने के लिए हम लोग fifth number की pin में supply देते हैं ठीक है अब आ जाते हैं में 7447 IC जिसको हमने क्या बताया था BCD to 7 segment decoder ठीक है अभी BCD to 7 segment decoder हमारी 16 pin की IC है यहां पर हमें दिख रही है 16 pin की IC है 8 pin अधर 8 pin अधर ठीक है इनके pins के qualification के बारे में बात कर लूँ तो हमें यहां पर यह दिख रहा होगा A, B, C, D यह हमारे inputs से जो inputs इसमें जा रहे थे किट के थूँ ठीक है यह हमारी इससे connected है यह वाली IC से यह जो उनने IC करने कर रहे हैं यह IC यह वाली है यह वाली यह है खिक इतना simple है यह क्या है हमारी LEDs को display करने के लिए LEDs को install करने के लिए हमने इसमें इसको connect कर रखा है यहां पर हमारे चार input दिख रहे हैं यह ground है यह BCC है खिक है इतनी pins हो गई बची हमारी इन तीन pin के बारे में बात करनी है इन बहुत important है और generally लोग इसके बारे में नहीं जान पाते हैं तो यहां पर मैं यह अला portion रख कर दे रहा हूं उसकी कोई जरूरत नहीं है अगर आपको चाहिए हो तो screenshot दे सकते हैं तो अब हम लोग उन तीन inputs के बारे में बात कर लेते हैं सबसे पहले चीज़ ध्यान देने वाली यह है कि इन तीनों inputs में क्या लगा रखा है यानि इसका क्या मतलब है कि यह active low है जब यह low होंगे तब यह active होंगे जब यह high होंगे तो यह active नहीं होंगे तो generally अगर हमें इनका काम नहीं रहता है तो इन्हें हम किस से कने कर देते हैं supply से इसमें high supply जाएगी तो यह बंद रहेंगे ठीक है क्योंकि यह active low है तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं LTI की जिसका फॉल फॉर्म है Lamp Test Input तो Lamp Test Input जैसे की नाम से हमें थोड़ा सा आइडिया हो रहा है कि यह Lamp Test के लिए हमें एक Input प्रोवाइड दिया Lamp का मतलब LEDs यानि कि अगर हम इस Input को Ground से Connect कर दें क्योंकि यह active low है Ground मतलब low supply तो अगर हमने इनको Ground से Connect कर दिया इस थर्ड वाली पिन को तो इसका मतलब है सारे हमारे वहाँ पर LEDs जलने चाहिए इसका यह मतलब है कि जो LED सही होगी वह सारी जल जाएंगी जो घराब होगी तो वह हमें मालूँ चल जाएगी कि यह सेग्मेंट में यह LED नहीं काम कर रहे है तो Lamp Test Input का यह काम हो गया ध्यार लखेगा active low है हम उच्छी भी जाती है कि IC7447 में LTI कौन सी पेन है active low है active high है तो active low बताएंगे हम लोग ठीक है दूसरी आती है RVO जिसका full form है Ripple Blocking Output यह इसे हम क्या कहते है BIV कहते हैं जिसका full form है Blanking Input जैसे कि यहां पर बोला जा रहा है Ripple Blocking Ripple मतलब जो Errors है जो हमें नहीं जरूरत है उस समय के लिए उसे हम क्या कहते है Ripple Blocking मतलब उसे block कर देना तो जैसे कि हम लोग यह जो दो basically pin है यह हम लोग कहां पर यूश करते हैं जो हम लोग multiple segments की बात करते हैं एक से ज्यादा segments की बात करते हैं एक से ज्यादा segments को यूश करते हैं तब हम लोग को यह pink सी जरूर पढ़ती है माल लीजे कि जैसे हम लोग 3 segments यूश कर रहे हैं 3 segments आपस में यूश करते हैं और मुझे इसमें दिखाना है 56 ठीक है maximum count कहां तो जाएगा जैसे 00 से 999 तक जा सकता है इस display में तेक है मुझे यहां पर 56 जिकाना ओभी 56 जिखाना है तो generally कैसे दिखाया जाएगा यहां पर ऐसे दिखाया जाएगा लेकिन हम लोग general language पर फिप्टी जिख सी लिखता है ना 056 तो गोई नहीं लिखता है तो बेसिकली आर्वी ओ और आर्वी आई का काम यह होता है कि यह लीडिंग जीरो जो शुरुवादी जीरो होते हैं उनको हटाने का काम करती है क्योंकि यहां पर शुरुवाद में हमें 0 की जरुवत नहीं है तो यह सुविदा हमें दे रखी है काम ऑब बात कर लेते हैं के मैट की क्या बात करेंगे पहले तो टेबल बनाएंगे इसकी कौन सी अलेडी कब करें अब बात करना इसकी अब हम लोग बात कर लेते हैं उसके टेबल के बारे में, तो टेबल जैसे कि मैंने यहां पर बना रखी है, यहां पर मैंने decimal number लिख रखे हैं, 0 से लेकर 9 तक, क्योंकि 0 से लेकर 9 तक ही हम लोग display कर रहे हैं, फिर मैंने यहां पर inputs ले रखे हैं, BCD to 7 segment decoder के जो inputs हैं, ABCD ठीक है, जिनका यहां पर मैं wait बता तू, 8421 जो code होता था उसके हिसाब से लिखे जाएंगे, और यहां पर है ABCD, ELG, तक के जो 7 segments है, जो 7 LEDs हैं, जो यहां पर on होंगी, उसके लिए हम लोग configuration यहां पर दिखाएंगे, ठीक है, अभी 0 में हम लोग चेक करेंगे कि कौन से LED हमारी on हो रही है, तो सिर्फ G को छोड के सारे यहां पर सिर्फ जी को छोड़के हम लोग संब में हाई लिख देंगे या बन लिख देंगे कुछ ऐसी गर करने लोग इसको धन के लिखेंगे में अब वर में कौन से लिटी जॉन हो रही है बी और सी वादी बी और सी हाई कर दिए बाटी सब को जीरो गर दिया अब ऐसी करके मैं इसमें सॉल्व कर दे रहा हूं आप अपने पास्ट में जो भी कॉपी हो उसमें सॉल्व कर लीज़ाए तू में हमारी कौन सी जल रही है तू में हम लोग इसके लिए कंछ देख देख लेते हैं दोला ना तू में हमारी कौन सी जल रही है ए बी सी नी जल रही है इसे फिल कर लेता है ठीक रहा है खूँ निया, ले, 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 ले.. गरे, ले, ले ले, ले, ले हुआ है तो टेबल मैंने फिल कर ली है हम लोग देख सकते हैं कि जो एट वाला के सब्सक्राइब सारी LED चल लिए है तो यह हमने यहां पर टेबल कर ली यह हमारे अब लोग इसके आगे थोड़ा सा कंटीनू करते हैं कि जो हमारा यह कॉंफिग्रेशन आये हैं इसके इसाब से हम लोग के मैप निकालते हैं सारी LED का एक ऐवाली LED का B वाली LED का C वाली ऐसे करके A,B,C,D से लेकर जीटार हम लोग सारी LED का रटेशन निकालते हैं तो मैं है वो हम लोग यहां सिग्मा एम के ब्राकेट में लेख देंगे जैसे की जीरो फिर यह तू थ्री तो आप देखते जाहिएगा जीरो है तू है थ्री 5 6 7 8 और 9 यहां पर यह हो गए अभी इसके साथ हम लोग चीजे इंक्लूड करते हैं सिग्मा टी यानि की डॉंट केर डॉंट केर कौन सी चीजे हैं कि उनकी 10 11 12 13 14 15 जो की बची हुए डेसिमल नंबर है उनको हम यहां पर डिस्प्ले नहीं कर रहे हैं तो वो सारे जो हो फॉल्म में थैसे अब की मैं आप और की मैं पूर इंटू पूर सी डी वालोग बनेगा और जब आब इसको पूरा सॉल्व करें तो ए जो ए उसके लिए उक्वेश्चाटी है वह हो नहीं क्वेश्चन लिए रहा हूं आप लोग स्वार्म करके बार निख लीजेगा कोई कोई डाउट हो तो कमेंट डॉक्स में कमेंट कीजेगा तो यह आ जाता है A plus C plus B exclusive edition of D का कॉंप्लिमेंट ठीक है यह यह वाली लीडी के लिए आ जाता है ऐसे ही B के लिए भी आता है B के लिए expression आता है हमारा मैं पड़ दे रहा हूं B plus CD B bar plus CD ऐसे करके B के लिए आ जाएगा C के लिए आ जाएगा D के लिए आ जाएगा तो मैं सारी equations लिए रहा हूं इक पर आपके लिए तो finally हम लोग इस वीडियो के last part में आ गए हैं जहां पर मैंने क्या बताया है सारी जो हमारी LEDs थी A, B, C, D, E, F, G उसके लिए मैंने बताया था कि हम लोग K map solve करते हैं जब हम लोग K map solve कर लेंगे तो final equation जो रहेंगी वो मैंने यहां पर लिख रखी है K map आप please अपने पास solve करिएगा ठीक है क्या है basically मैंने यहां पर K map इसलिए solve किया है ताकि मैं इसका एक logic circuit बना सकूं जो कि आपको बगल में screen पर दिखाई दे रहा होगा तो basically circuit का use क्या है कि जैसे अगर मैं बोलूं कि अगर मेरा यहां पर मैं बोलूं कि तू मैंने लिख रखा है तो तू लिख रखा है मैंने उस तू में कौन-कौन सी LEDs जलेंगी वह हम लोग बगल वाले circuit डाइगराम से बता सकते हैं जैसे कि circuit डाइगराम में दिख रहा होगा कि ऊपर से वहां पर input आ रख्या होगे वह LED उस समय जलेगी मैंने ऊपर वाले inputs में ABCD में inputs रख्या है और जो finally output आएगा logic gates का ABCD small ABCD वह आली LEDs हमारी महाँ पर work करेंगी तो हम लोग यह confirmly बता सकते हैं फिर 2 में कौन-कौन सी LED हमारी जल रही होगी A वाली हाई आएगी वह logic circuit का डाइगराम है उसमें A हमारा हाई आएगा, B हमारा हाई आएगा, फिर C, D हमारा हाई आएगा, E आएगा, F नहीं फिर G यह सारे outputs हमारे महाँ पर हाई आएंगे अगर आप उसे solve करके भी रेखेंगे तो यह सारे outputs हमें महाँ पर हाई मिलेंगे तो basically इसका उस diagram का conclusion यहीं है कि जो हमने KMAM यहाँ पर solve किये, इससे हम लोग यह बता सकते हैं कि हमने अगर कोई यहाँ पर input दिया है ABCD पर तो उसके साब से कौन से यह लेटी हमारी on होगी तो basically इस video lecture के लिए बस इतना ही, thank you झाल